दोस्तों जिसको नोटिफिकेशन पहुंच चुके हैं फटाफट लाइव क्लास में जुड़ जाइए। और आज जो हम लोग कवर करेंगे वो हिस्ट्री के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को दोस्तों बिल्कुल न्यू पैटर्न के आधारित यहाँ पर 100 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को दिया गया है। सो वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक बने रहिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न को कवर करेंगे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज के इस प्रश्न का क्वेश्चन नंबर एक से। जिस जिसको नोटिफिकेशन पहुंच चुके हैं जल्दी से जल्द जुड़िए। और यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर एक क्या कह रहा है, देखिए कह रहा है कि सिंधु वासियों के प्रमुख देवता कौन थे? सिंधु वासियों के प्रमुख देवता कौन थे? तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा तो सी नंबर हो जाएगा, यानी Pashupati Mahadev right answer C number हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब आगे की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर दो, सभी स्टूडेंट वेरी गुड, सबका सही आ रहा है। अब यहाँ पर देखिए क्या बोला जा रहा है, देखिए दूसरा नंबर, सिंधु सभ्यता किस स्थल का शाब्दिक अर्थ मृतकों का टीला होता है? तो यहाँ पर दूसरा नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ए नंबर यानी मोहनजोदड़ो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए नंबर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब आगे की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन क्या बोला जा रहा है, कह रहे हैं कालीबांगन का शाब्दिक अर्थ होता है। कालीबांगन का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? तो इसका सही जवाब फटाफट बोलिए आप सभी को ही। चलिए वेरी गुड वेरी गुड, यहाँ पर राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा। तीन नंबर का नहीं क्या हो जाएगा, कालीबांगन काले रंग की चूड़ियाँ। ठीक है, चलिए अब यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर चार, चार नंबर देखिए जवाब दीजिए फटाफट। सिंधु का बाग किस स्थल को कहा जाता है? सिंधु का बाग किस स्थल को कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? तो ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा, यानी मोहनजोदड़ो हो जाएगा। ठीक है, ये पार्ट टू है और पार्ट वन को अगर देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहां जाकर देख सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए क्या है कि युगल सावधान के साक्ष्य कहाँ से मिले थे? तो इसका राइट आंसर कौन सा होगा? चलिए वेरी गुड, सबका सही आ रहा है, बहुत अच्छा, वेरी गुड। अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किए आप लोग और लाइक भी नहीं किए, देखिए अभी कुछ ही लाइक हुआ है, लाइक कर लीजिए। तो डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा, लोथल हो जाएगा। ठीक है, लोथल। अब बढ़ते हैं आगे की ओर। क्वेश्चन नंबर क्या है, छह नंबर। देखिए देखिए यार कितना बार बोलूंगा कि आप लोग जो है लाइक कर लीजिए चैनल, अगर चैनल में पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बहुत बार बोल रहा हूँ क्योंकि दोस्तों बहुत अच्छी तैयारी हो जाने वाली है आपको इसी चैनल से। अब देखिए सिंधु सभ्यता का समाज कैसा था, सिंधु सभ्यता का समाज जो था कैसा था, तो ये सात नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ए नंबर यानी क्या हो जाएगा, मारित सावधान हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, ए नंबर। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर क्या है, सात नंबर क्या है कि ऋग्वैदिक काल में प्रमुख देवता कौन थे? ऋग्वैदिक काल में प्रमुख देवता कौन थे? तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? तो ए नंबर यानी इंद्र राइट आंसर हो जाएगा, इंद्र। ठीक है, इंद्र हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ देखेंगे। तो आठ नंबर क्या बोला जा रहा है, देखिए वैदिक ग्रंथों में पुरंदर किसे कहा जाता है? तो वैदिक ग्रंथों में पुरंदर किसे कहा जाता है दोस्तों? आठ नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो डी नंबर यानी इंद्र हो जाएगा, इंद्र। ओके दोस्तों, चलिए अब नौ नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। अगर लाइव क्लास पढ़ना चाह रहे हैं तो चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ठीक है दोस्तों। और पार्ट टू वीडियो देखना चाहते हैं, हिस्ट्री का डाल चुके हैं, ज्योग्राफी का, हिंदी का पार्ट वन यानी आ चुका है। अगर आप लोग सभी का देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, पार्ट वन पार्ट टू लिया होगा, वहां पर जाकर देख सकते हैं। यहाँ पर देखिए ऋग्वैदिक काल का समय क्या था, तो ऋग्वैदिक काल का समय क्या था, तो इसका नौ नंबर का राइट आंसर क्या है, ए नंबर यानी 1500 से 1000 ईसा पूर्व हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए अब आगे की ओर देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 10 देखिए क्या कह रहा है, किस ग्रंथ को जंगल का किताब कहा जाता है? चलिए वेरी गुड, 10 नंबर का राइट आंसर क्या हुआ? चलिए सभी को फटाफट बोलिए, वेरी गुड वेरी गुड। अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए सब्सक्राइब कर लीजिए जो जो नए स्टूडेंट देख रहे हैं। चलिए वेरी गुड, तो 10 नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी नंबर, यानी आर्यनयक, अरण्यक राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अरण्यक हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, ग्यारह नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, किस धार्मिक ग्रंथ में पहली बार दर्शन की जानकारी प्राप्त होती है? किस धार्मिक ग्रंथ में पहली बार दर्शन की जानकारी प्राप्त होती है? तो ग्यारह नंबर का क्या हो जाएगा? ग्यारह नंबर का बी नंबर हो जाएगा, नहीं वेद, राइट आंसर क्या हो जाएगा? वेद हो जाएगा। ठीक है, बी। चलिए बहुत अच्छा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर बारह, बारह नंबर देखिए क्या बोला जा रहा है, कर्म से वादी करास्ते मां फलेसु कदाचन श्री भगवत गीता के किस अध्याय में वर्णित है? तो बारह नंबर का राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? तो बी नंबर हो जाएगा, बी नंबर राइट आंसर यानी द्वितीय हो जाएगा, द्वितीय। ठीक है दोस्तों, चलिए अगर आप लोग जो है दोस्तों एक बार जो अगर एडमिशन नहीं किए अब तक तो एडमिशन कर लीजिए। देखिए अगर आप लोग जो एक सब्जेक्ट का पीडीएफ लेना चाह रहे हैं तो दोस्तों देख लीजिए एक सब्जेक्ट लेकर के, कि क्या किस तरह के प्रश्न आते हैं, क्या प्रश्न आएगा। तो एक सब्जेक्ट के लिए दोस्तों देखिए नंबर दे दे रहे हैं seven nine zero three two eight eight six eight nine. तो दोस्तों एक सब्जेक्ट का आप लोग लेके देखिए एडमिशन करके, ठीक है। अगर आप लोग को अच्छा लगे तो फिर पांचों सब्जेक्ट का ले लेना। यहाँ पर देखिए एक सब्जेक्ट का, ठीक है। चलिए एक सब्जेक्ट के लिए तो दोस्तों आप लोग को बोलना है कि एडमिशन करने, ठीक है। चलिए तो अब देखेंगे अगर आप लोग part one, part two, part three देखना चाह रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और दोस्तों इसी तरह के वीडियो को पढ़ने के लिए चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में है और दोस्तों पार्ट वन पार्ट टू वहां पर लिखा हुआ रहेगा डिस्क्रिप्शन में, जाकर देख सकते हैं, ठीक है। सारा वीडियो अपलोड कर दिया हूं, ठीक है। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर तेरह क्या बोल रहा है, कह रहा है कि अर्थशास्त्र में कितने प्रकार के विवाह का चर्चा है। तो तेरह नंबर का आंसर सी नंबर हो जाएगा, आठ प्रकार के विवाह का चर्चा है। अब यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर चौदह, किस विवाह में कन्या उच्च कुल एवं वर कुल होता है? तो दोस्तों चौदह नंबर का बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा, यानी प्रतिलोम हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या बोल रहा है, प्रेम विवाह किस श्रेणी में आता है? प्रेम विवाह किस श्रेणी में आता है? तो पंद्रह का क्या हो जाएगा? सी नंबर राइट आंसर, यानी गंधर्व विवाह हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सोलह क्या बोल रहा है, कह रहा है कि इनमें से कौन नालंदा विश्वविद्यालय में शिक्षा ग्रहण किया था? तो दोस्तों यहाँ पर सोलह नंबर का राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? सोलह नंबर का बी नंबर हो जाएगा, नहीं ह्वेन सांग जो है ये क्या है, विश्वविद्यालय नालंदा विश्वविद्यालय शिक्षा ग्रहण किया था, ठीक है। ह्वेन सांग नालंदा में ये कहाँ कहाँ शिक्षा ग्रहण किया था? तो नालंदा में किया था। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्रह, सत्रह नंबर क्वेश्चन क्या बोला है, किस गुप्त शासक को सिक्कों पर वीणा बजाते हुए दर्शाया गया है? तो दोस्तों सत्रह नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी नंबर, यानी समुद्रगुप्त हो जाएगा।
चलिए अब आगे की ओर देखते हैं, क्वेश्चन नंबर क्या बोला जा रहा है। देखिए यहाँ पर कह रहा है अठारह नंबर, सभी कोई देखिएगा, पूरा वीडियो देखना है। देखिए यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, इनमें से कौन सी रचना तुलसी कालिदास की नहीं है, इनमें से कौन सी रचना कालिदास की नहीं है, तो राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा, यानी मुद्रा मुद्रा अध्यक्ष हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस क्या बोला जा रहा है, अशोक के अभिलेख में कौन सी लिपि का प्रयोग किया गया, अशोक के लिपि में कौन सी जो है लिपि का प्रयोग किया गया है, तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा दोस्तों, उन्नीस नंबर का, उन्नीस नंबर का राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा, यानी तीनों, ठीक है। चलिए अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर बीस क्या बोला जा रहा है, जीवक कहाँ का रहने वाला था, तो जीवक वैद्य जो है कहाँ का रहने वाला था, तो बीस नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी नंबर, यानी राजगृह में रहने वाला था। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आ चुके इक्कीस नंबर क्या बोला जा रहा है, जीवक की ख्याति किस रूप में थी, जीवक की ख्याति किस रूप में थी, तो इक्कीस नंबर का राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, तो बी नंबर राइट आंसर, यानी क्या हो जाएगा दोस्तों, वैध हो जाएगा, वैध, ठीक है। चलिए अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर बाईस क्या बोला जा रहा है, पर कह रहा है कि अंग राज्य आधुनिक आधुनिक बिहार के किस जिले में है, तो बाईस नंबर का राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा, यानी क्या भागलपुर के जिले में है, ठीक है दोस्तों। चलिए तेईस नंबर देखिए, बिंबिसार का संबंध किस वंश से था, तो दोस्तों तेईस नंबर का राइट आंसर क्या है, डी नंबर, यानी हर्यक वंश से था। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर चौबीस आ चुकी है, क्या बोला जा रहा है, मौर्य वंश की संस्था स्थापना पूर्व मगध किस वंश की सत्ता थी, तो दोस्तों चौबीस नंबर का राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, चौबीस नंबर का बी नंबर, यानी नंद वंश हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर पच्चीस क्या बोला जा रहा है, जरासंध का संबंध किस वंश से था, जरासंध का संबंध किस वंश से था, तो इसका राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा, यानी आ, क्या हो जाएगा दोस्तों, बृहभद्र, बृहद बृहधर्त, ठीक है। चलिए अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर छब्बीस क्या बोला, द्रौपदी के पति का पति कौन थे, तो द्रौपदी के पति यहाँ पर जो हो जाएगा दोस्तों कौन कौन थे, छब्बीस नंबर का डी नंबर, यानी इनमें से सभी थे। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस क्या बोला जा रहा है, घटोत्कच किसका पुत्र था, तो घटोत्कच जो था किसका पुत्र था, तो इसका राइट आंसर जो जाएगा सत्ताईस नंबर का, तो ए नंबर यानी भीम, भीम राइट आंसर हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, देखिए अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है, महात्मा बुद्ध के बचपन का नाम क्या था, तो महात्मा बुद्ध के बचपन का नाम क्या था दोस्तों, तो इसका अट्ठाईस नंबर का राइट आंसर बी नंबर यानी सिद्धार्थ, राइट आंसर सिद्धार्थ हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर उनतीस क्या बोला जा रहा है, महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी, तो उनतीस नंबर का राइट आंसर जो हो जाएगा दोस्तों क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर ए नंबर हो जाएगा, बोध गया। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर क्या है, तीस नंबर क्या बोला जा रहा है, महावीर जैन को किस नदी के किनारे ज्ञान प्राप्त हुआ था, तीस नंबर का राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, तो सी नंबर यानी रिजुपाली का राइट आंसर हो जाएगा, त्रिजुपालिका। अब इकतीस नंबर देखिए क्या बोला जा रहा है, इनमें से कौन साम्राज्यवादी इतिहासकार है, तो दोस्तों इकतीस नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी नंबर राइट आंसर यानी मोरलैंड हो जाएगा। अगर आप लोग जो है अभी तक पार्ट वन नहीं देखे हैं तो चैनल का जो है डिस्क्रिप्शन में जाना है, डिस्क्रिप्शन में हिस्ट्री का, ज्योग्राफी का, पॉलिटिकल साइंस का पार्ट वन डाल चुके हैं, हिंदी का पार्ट वन डाल चुके हैं, आप लोग वहां जाकर देख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखेंगे क्वेश्चन नंबर बत्तीस क्या बोल रहा है, कह रहा है कि किसके काल में स्थापत्य कला का स्वर्ण युग था। तो बत्तीस नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो सी नंबर यानी शाहजहां हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर क्या बोला जा रहा है यहाँ पर? तैंतीस नंबर, पानीपत की पहली लड़ाई कब हुई थी? तैंतीस नंबर का राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा, यानी पंद्रह सौ छब्बीस में हुई थी। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर चौंतीस क्या बोला जा रहा है? किस मुगल बादशाह को आलमगीर कहा जाता था? तो दोस्तों चौंतीस नंबर का राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? तो यहाँ पर जो डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा क्या? औरंगजेब। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर क्या है? पैंतीस नंबर क्या बोला जा रहा है? मुसलमानों से वसूला जाने वाला कर था, क्या था दोस्तों? पैंतीस नंबर का राइट आंसर बी नंबर यानी जकात। राइट आंसर क्या हो जाए? बी नंबर, ठीक है। चलिए अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर क्या है? छत्तीस, तुजुके बाबरी किसने लिखी? तो इसका राइट आंसर जो है छत्तीस नंबर का ए नंबर हो जाएगा, यानी क्या हो जाएगा? बाबर। अगर आप लोग लाइव क्लास पढ़ना चाह रहे हैं तो चैनल का जो है लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाकर देख लो और सब उसको सब्सक्राइब कर लो। ढाई दिन का झोपड़ा क्या था? तो ढाई दिन का झोपड़ा क्या था? तो राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा, मस्जिद था। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर देखेंगे हम लोग अगला अड़तीस नंबर क्या बोला जा रहा है? भारत का अंतिम मुगल बादशाह कौन था? तो भारत का अंतिम मुगल बादशाह कौन था? तो अट्ठाईस नंबर का राइट, अड़तीस नंबर का राइट आंसर जो हो जाएगा क्या हो जाएगा? सी नंबर यानी बहादुर शाह जफर। अब देखिए उनचास नंबर क्वेश्चन, जजिया कर किससे लिया जाता था? तो जजिया कर किससे लिया जाता था? तो उनचास नंबर का डी नंबर जो है जिम्मियों से लिया जाता था। अब आगे की ओर बढ़ते क्वेश्चन नंबर चालीस, कौन मुगल शासक एक कवि भी था? तो चालीस नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ए नंबर यानी बाबर हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर इकतालीस क्या बोला जा रहा है? बीरबल का वास्तविक नाम क्या था? तो बीरबल का वास्तविक नाम क्या था? तो डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा, यानी महेश दास हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर बयालीस क्या बोला जा रहा है? अयंकर व्यवस्था प्रचलित थी। तो अयंकर व्यवस्था प्रचलित थी, तो इसका राइट आंसर कौन सा होगा? बी नंबर यानी विजयनगर साम्राज्य में हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर तैंतालीस क्या बोला जा रहा है? विजयनगर शासक अपने आप को क्या कहते थे? तो इसका राइट आंसर तैंतालीस नंबर का क्या हो जाएगा? तो तैंतालीस नंबर का ए नंबर यानी राय कहते थे। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर चौवालीस क्या बोला जा रहा है? मीराबाई किस वंश की रानी थी? तो चौवालीस नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो बी नंबर राइट आंसर क्या कह रहा है? कह रहा है Chauhan, right answer B number हो जाएगा। अब दोस्तों आगे की ओर बढ़ते हैं, अगर पार्ट वन नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में जाना है, पार्ट वन हिस्ट्री का डाल दिए हैं, पॉलिटिकल साइंस, ज्योग्राफी का डाल दिए हैं, सबका पार्ट वन आप लोग जाकर के देख लीजिए, ठीक है। ये पार्ट टू में बना रहा हूँ। पैंतालीस नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा देख लीजिए। उत्तर भारत में भक्ति आंदोलन का श्रेय किसे दिया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पैंतालीस नंबर का ए नंबर यानी रामानंद को। अब देखिए क्वेश्चन नंबर छियालीस क्या बोल रहा है? पाजन पूजे हरि मिले डैश किसकी काव्य पंक्ति है? तो इसका राइट आंसर छियालीस नंबर का क्या हो जाएगा? तो बी नंबर यानी कबीर की पंक्ति है। अब आगे की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आ चुके हैं सैंतालीस नंबर क्या बोला जा रहा है? देखिए सल्तनत कालीन प्रथम मस्जिद कौन सी थी? तो सैंतालीस नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर ए नंबर यानी कुव्वतुल इस्लाम हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर क्या अड़तालीस नंबर क्या बोला जा रहा है? कह रहा है कि औरंगजेब का संबंध किस सूफी सिलसिले से था? तो अड़तालीस नंबर का राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा यानी नक्शबंदी। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर उनपचास क्या बोला जा रहा है? बीजक में किसका उपदेश संग्रहित है? तो उनपचास नंबर का राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा नहीं कबीर का, ठीक है, कबीर राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा। उनपचास नंबर का क्या हो जाएगा? तो ए नंबर होगा, ठीक है। चलिए अब आगे की ओर बढ़ते हैं, पचास नंबर क्वेश्चन देखिए, रामानुज किस दार्शनिक मत का प्रतिपादन किया था? तो पचास नंबर का राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? पचास नंबर का बी नंबर, यानी क्या हो जाएगा? विशिष्ट विशिष्टता द्वैतवाद राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा, यानी बी नंबर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग पचासी ऑब्जेक्टिव कवर करेंगे, लेकिन इसमें जो था दोस्तों एक सौ ऑब्जेक्टिव था। सो हम लोग आज कितना पचासी किए हैं, तो ये पार्ट यानी पार्ट दो का दो है, एक है, ठीक है दोस्तों। हम लोग इसी तरह जो है पार्ट लाने वाले हैं, अगला पार्ट बहुत जल्दी आ जाएगा। तो दोस्तों आज वीडियो लंबा होने के कारण मैं इतना ही तक कवर किया हूँ, ठीक है। अगर आप लोग अभी तक जो है दोस्तों पीडीएफ अगर लेना चाह रहे हैं, बहुत अच्छी तैयारी करना चाह रहे हैं, तो देखिए एक पीडीएफ लेके देखिए आपको पता चल जाएगा कि क्या सही पीडीएफ दे रहे हैं या फिर गलत पीडीएफ दे रहे हैं। देख लीजिए आप लोग यहाँ पर कितना इंपॉर्टेंट पीडीएफ आपको मिलने वाला है। सो देखिए यहाँ पर क्या है कि आप लोग इस नंबर पर कॉल्स कर सकते हैं या फिर व्हाट्सएप करके ले सकते हैं, ठीक है, seven nine zero three two eight eight six eight nine पर, ठीक है। चलिए तो आज का वीडियो इतना है, तब तक के लिए जय हिंद।